बच्चो सुंत्रफार, हम दस्वी हिंदी पढ़ रहे हैं हिंदी में पढ़ रहे हैं शिति भाग्दों का काविखा इंद थी देव, देव या एक सवईया और कवित है इसमें और इसकी कवी है देव, तो चलिए शुरू करते हैं हम अब हम पढ़ते हैं, यह जो सवईया और कवित हैं इसके कवी देव हैं और इन देव का जीवन पंचे देखते हैं कि हिंदी की ब्रजभाशा, कावि के अंतरगत, देव को महा कवी का बौरव राफ्त है क्या है हिंदी की ब्रजभाशा कादर के अंतरगर देव को महा कभी का बारव रांत है और उनका पूरा नाम देवडत्य था इनका जन्म इतावा उत्रप्रदेश में हुआ था और ये प्रद्वा में विहारी, भूशन, मतिरां, आधी जो समकारीं कभियों से कम नहीं थे बरन मंको बढ़कर ही सिद्ध होती है धिए जिसी इजटगर वाथ से आधी में होती है इंको वैसे प्रसिद्धी प्राप्त नहीं हो इसके काएं के काि गन्तों की संध्या बावन से बावन से बहाद तरत मानी जाति müssen Extrem में का Architecture की संध्या कित्य मानी जाती है बावन से बहा उनमें से रस विलास, भाव विलास, भावानी विलास और काव रसाइन नमुक रचनाएं माली जाले हैं। अब हम आगे देखते हैं कि जो सवयय कवित है, इसका परिश्वय देखते हैं कि क्या। तो यहां संकिलित कवित और सवयय, बच्चों एक बाद पता देखा, कि सवयय और कवित छंद होते हैं। इनको एक छंद माना जाता है, और कवित को साधारन रूप में कवित भी कह सकते हैं। तो कवित और सवयय में एक और जहां रूप संदरिका, आलग कारिक चित्रन देखने को मिलता है। वहीं दूसरी और प्रेव और प्रकृत्ति के पती, कवित भावों की जो अंतलब जो मनों भावनाएं के कवित की उनकी भी अभी व्यक्ति पहले सवयय में कृष्णी के राजसी रूप संदरिका वर्णा थे, जिसमें उस युग्र का सामन्ती वेरोच अनका है। बुसरे कवित में वसंद को बालग मुप में दिखा का क।कती के साथ संबढ़ की अभी व्यक्ति को इन एक। परशानी के युक्रीश के लिए देव दू। में फेंट जैसे पार्दरशी बिंदु काम में लेते हैं जो उनकी ताथ कुशंता का पंचाया है अब हम देखेंगे कि अभी जो हम कवित और समया पढ़ेंगे उसका शारांश तो पहला सो कवित है या वसंत रितु की सुंदर्बा का बर्णन कराता है बसंत के लिए किसी पेड़ की डाल का पालना बना हुआ है और उस पालने बनना ही पंचिनों का विस्तर लगा हुआ बसंत ने पूलों से बने हुए कपड़े पहने हैं जिससे उसकी शोगा और जागा पढ़ देए पवन की जोए जोंके उसे जुलर जुला रहे हैं मोर तोटे उसके साथ बाते कर रही हैं कोयल के उसके साथ बाते कर रही हैं अपना मन बहला रही है यह सभी बीच बीच में तालियों बचा रहे हैं कूलों से पराग की बुझबू आ रही है जैसे कि धर्में बुढ़ी और तेराई और नमक से बच्चों की नजर उताव रही हैं बसंत तो काम देल के सुखुत रहे हैं जिने सुबर सुबर गुलाग की कनिया जो अब दूसरे कवितने कवीली चांदनी राटिश नुमत्त का बने चांदनी ऐसे बिखर रही है जैसे इस पटिक मर्वी की प्रकाश से धर्ती ज़गर रही है ऐसे लग रहे ही जैसे कि दही का समंदर बहरा हो और प्रकाश दूर दूर तर सब कुछ साफ साफ दिखाई देगा। ऐसे लगता कि पूरे फर्श को बूद का ज्राग कर लिया। और उस पेहनी में तारे ऐसे लगए जैसे कि दर्णाई की अवस्था वाली लगतियां साम दिखाई हो। ऐसा लगता कि मुत्रे की चमक पिल गई हो जैसे देख के पूर को रख में दूर। पूरा आस्मान में सी दर्पन की तनव की लगए है। जिसमें चाहँ तनव पूर्शिनी फैरी कुई है। और इस सब के वीश पूर्णी मत अच्छा ऐसे लगए। जैसे आस्मान रूपी दर्पन में राणा का प्रिजिन बज़ता है। अब तीसरे सबये में कभी देव ने श्री कृष्णी के राजसे रूप का वज़ता है। और यहां पड़करी देव का कहना ही कृष्णी के पैरोपी पायर है और मत वो धूर्ण सुना रही है। और उनके जो कामर्वन उने कर्धन ही पहन रखते हैं। उनके सावली शरी पर पीलवस्टा हुआ है। और उनके गरे में बनमाला एक प्रकार की जो फूलों की माला होती है। वहां बहुती सुन्दर रहती है। उनके सिर पर मुपट सजा है। राजसी मुपट के नीचे उनकी नुचंचर लेत रहे हैं। बहुती जागा सुचोवित हो रहे है। उनके पुपको कभी देख में चंद्रवा के उनकी जो कि उस अलोगिक आभा का प्रणार है। श्री कृष्णी के रूप को देखकर ऐसा प्रतीज होता है। जैसे उस अंसार रूपी में में दीवत के समानी का नाशी है। और समस्त जगत को अपने ज्यान की डॉशनी से ज्वाल कर बने है। अब हम यहां पर पहला सवय्या है। इसका वाचन करेंगे, मैंने करें भी बोला है। कि वाचन करने से जो हमारे उचारण की अशुदियां होती है, जो गल्तियां होती वक दूर होती है। तो पायनी नुपूर मन्जु बने, कटी किंकनी के धुनिकी मधुराई। सावरे अंग लसे पटकी, यह हुलसे वनमाल सुभाई। माथे की रीट बड़े द्रग चंचल, मंद हसी मुफ चंद जुनाई। जे जग मंतिर धीपक सुंदर, श्री ब्रज दूलह देव साय। अब हमने आपका वाचन किया। अब हम जो इस पद में कटिन शब्दाएं हैं, उनके अर्भों को देती है। कि पायनी का मतलब होता है पहनों में। दुपूर का अर्भ होता है पायर। मन्जू मतलब सुंदर, कटी कमर, किंकिनी कर्दनी पैरों में सेहिती है। दुपूर का अर्भ होता है पायर। मधुराई सुंदर का सामरे सामरे अंजिका होता शबीर। लसे का शुशोवित। शुशोवित। पन का वस्कुपीत का पिला, किये मतलब इदर्पर, कुलसे प्रसंदता से निओ, कुशी से ओतो, किरीट का मुपूट औ मुपचंद, मतलब मुपूनुपीत चंजुमा, आप अपर व्याद्या देए। इप्रस्तुन पांधियों में कभी दियूने, क्रिष्ट के सुन्दा चरित्र का वंदन चित्ति आए। क्रिष्ट के पैरों में गुंदू और का मल में तर्दनी है, जिसके मजुद गरी नीकर रही है। उनके सावले शरीप पर पीले बस्त्र और गरे में जो रजैंती वाला का बहुत शुशोवित हो रही है। उनके सिर पर मुकट हैं तथा आपकें बड़ी बड़ी ही। उनके चंचन नेक पर उनके मुक पर मन्द मन्द उसकामट है। जो चंद के लिपों के समाल सुंदर है। ऐसे श्रीक रिष्ट जबत है। मंदर के सुंदर जीपत है। और ब्रज के दुन्हा तर्थीस गुंदर है। अब हम दूसरा कवित जाएंगे। बाचन करेंगे इसका की दार द्रुम पलिना विछोना नव पलिनलते। सुमन जिंगूला सोगे तन छवी भारी। पवन जुलावे केकी कील बत रावे दे। कोकिल हलावे पुनसावे करतावे। पूरत परागसों उतारों करें राइनों। कंज कली नाई का लतान सिरसावे। मदन महीब जूको वालक वसकताई। पाता ही लग जगावत गुलाब चतकाई। तो इसके कटिंशक्त में ब्रुम मतलब पेव। सुमन जिंगोला मतलब तूलोगा जूला। जिंगोला मतलब चूला। केकी गोर कील तूता। आप यहाँ इदर पिक्चर में भी देखेंगे। हर्वे हुल सारे बातों में बिठास। उतारे करें तो इगाई लोग कि जिस बच्चे को नजर दगी को उस किसित के चानु हो। जाए और नमगों मांगर। आँख में जलानी का दोटका है जिससे नजर उतार। उतारी जाने। तंज करी गवर्की करी। चत्तारी का अर्थ होता है चुपती। अब यहां पर इसका अजर द्याव राख करी दिन है। कि इन पंतियों में कभी ने वसंति के आगुमन के तुल्या एक छोटे बालक से की है। और बालक छोटे बालक से वसंति की तुल्ला करते हुए तर्भी करते हैं कि प्रकुती में होने वाले परिवर्टों के उस भूम को दिखाया है। कैसे दिखाया कि जिस तरह परिवाल में किसी नए बच्चे के आगुमन उपर सब के चहरे खेल जाते हैं। उसी तरह प्रकुती में वसंति के आगुमन पर चारों तरह रौनक्षा जाती है हर्याली चारों के प्रकुती में बैसे ही जैसे घर के लोग वालत पूर्ण की नए बच्चे करना हैं। सब्सक्चन के आगुमन ने बच्टे में के निकल आमे में आगे से नहीं। जो जाएडर जीरे जाती हैं। जाते हैं जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस तबहीं किरा रहें दिरोतन, नहीं नहीं करिया और प्रखिया आजाए। वागों में को है हल्पो और कामो और आजी विभेज प्रतार के तक्षियों की आवाज सुनकर। ऐसा लगता है, मालों में बार्ण बसंते जी बहना की कोशिश कर रहे हैं और घर के सदर से अपनी अपनी तरीके से विभेज प्रतार की बार्खियों की आजी का अगर बच्चे को वहिवानी का पिलास करें। और कमन के समाई, फूल भी यहां पर यहां वागते कर अपना फुगन की पेशिते हुए नहीं नहीं आते हैं। वातावरण में सभी दिशाओं में सभी तरह विभीति प्रतार की पूलों की सुभड़ी इस तरह ब्याप्त है जैसे की घर में पढ़ी बूली जो महिदाई होती हैं पढ़ाई और नमक से बच्चों की नचर से छुपतारा दिरानी का दोटता है। वसंति की तुम्हें सुपर सुपर दिराति करें चटक कर्फूल बनती है। ऐसा जान पढ़ता है जैसे बाद प्रतार के सुपर सुपर दिराति के सुपर सुपर दिराति है। ताकि बहरों में ना लगे तो इस तरह करी दिरें में बसंति की तुम्हें एक्षों के बच्चे की से की है। बच्चों इसको आप अपनी कॉपर में लुखेंगे, नोट करेंगे और व्याद करेंगे।